शरू करियादी शरू बारम वक्त स्टर्लिंग ऑस्पिटल गुरूप सामेनेजिंग डिरेक्टर न गुरूप सीयो डॉक्टर समिर दीब गीले जणावी वतू के स्टर्लिंग ऑस्पिटल गुजरात मां विस वरश्टी वदू समयती हेल्थ करिक्षेतर अग्रे सरशे आपको पता हैस्टर्लिंग का गुजरात के सारे बड़े शहरों बड़े मल्टी स्पेश्यालिटी हॉस्पिटल हैं और क्या होता है जैसे भुझ में अगर किसी को स्टर्लिंग हॉस्पिटल के किसी डॉक्तर की कंसलٹेशन करवानी हो या उपीनियन लेना हो जो कि यहां नहीं हो पा रहा भुज में तो हमारे जो गांधी दाम हॉस्पिटल के सारे स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स आप पीछे देख रहे हैं वो रॉस्टर बना हुआ है यहां पे आएंगे और वो उनके भुज के लोगों को बाहर ना जाना पड़े अगर उनको बाई चांस जरूरत पड़ती है बेटर ट्रीटमेंट के लिए इससे एडवांस ट्रीटमेंट के लिए उनको यहां दिखा के फिर गांधी दाम शिफ्ट किया जा सकता है अगर उनको उससे भी जादा सुपिरियर ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ती है जो कि गांधीदाम में नहीं हो पाएगा तो वो हमारे अंदवाद हॉस्पिटल में किया शिफ्ट किया जा सकता है इस सेंटर को बनाने का जो सिरफ जो एम ये है जो इसका लक्षा ये है कि लोगों को अपने घर से जादा दूर ना जाना पड़े और उनको एक मेडिक अच्छी टॉप एंड, हाई लेवल, वर्ल्ड क्लास मेडिकल फसिलिटी अपने ही शेहर में या अपने टाउन में प्रवाइड करवाई जा सके एवी नितेल कोरणा रुक्त आमने स्टर्लिंग उस्पिटल नी पन जरूर पड़ी ती त्यारे पन स्टर्लिंग नू घणू बज़ साथ मड़े तो तो आ ए स्टर्लिंग पोता नू कदम आगडवधारी रही से और आज ये भूज में पोता ने अगरवधी प्रागट ये करता था ता तो आगड़वधी प्रागट ये करता था दूं एक ये रही जाती ती स्वामिजी हम कहीं हरी फॉलाती ना थी एक ज़िसरों हम करें पंदर दील से जठी हाजो थी जए एक और दिवासली से ना जी आगड़ी दीवासली नू काम करें होस्पिटल ने शरुवाद आदि दीवासली था ये ने आज तक आखने जो बड़ा या से ब्दा दीप प्रजलीट था याने ऑज वाद दीप प्रजलीस ड़ी अज जेवा दीप प्रजलीत छे एविन एवि ठाकच जी ओपते हें वेकल स्जाप बॉड नुगंग करते हो